दोस्तों, कई बार क्या होता है, जो हमारे कामगार भाई हैं, जो काम करने वाले भाई हैं, वो अगर कहीं काम करने के लिए जाते हैं, किसी फैक्ट्री में काम करने के लिए जाते हैं या कहीं अलग जगह पर प्राइवेट फर्म पर काम करने के लिए जाते हैं, तो उनसे बहुत अधिक काम कराया जाता है, दिन का बहुत अधिक काम कराया जाता है और उनकी सैलरी जिस हिसाब से होती है उससे अधिक उनसे काम लिया जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि कोई भी व्यक्ति कितने घंटे आपको दिन में काम करवा सकता है, कितने सप्ताह सप्ताह में कितने घंटे आपसे काम करवा सकता है और अगर उससे ऊपर काम करवाता है तो उसके लिए आपके अधिकार क्या हैं, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। दोस्तों नमस्कार, मैं Om Prakash Shandilya ओपी एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस नई वीडियो में। दोस्तों, समय से ज़्यादा काम करवाने के संबंध में एक एक्ट बनाया गया जो कि था Factory Act. Factory Act की धारा उनसठ में बताया गया कि आप किसी भी व्यक्ति से प्रतिदिन नौ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करवा सकते। कोई कामगार अगर आप अपने यहाँ ज्वाइन कराए हैं, किसी व्यक्ति को आप अपने यहाँ नौकरी पर रखे हुए हैं, तो उस व्यक्ति को प्रतिदिन नौ घंटे से ज़्यादा आप उससे काम नहीं ले सकते। अब सैलरी चाहे आप दस हज़ार में रखे हैं चाहे एक लाख में रखे हैं, इसका कोई मायने नहीं है। आप जितने में रखे हैं, आपकी सैलरी जब तय हुई होगी, आपकी ज्वाइनिंग हुई होगी, तो आप जितनी सैलरी में रखे हैं वो चाहे कम हो या ज़्यादा हो, आप प्रतिदिन नौ घंटे से ज़्यादा किसी व्यक्ति से काम नहीं करवा सकते हैं और हफ्ते में अड़तालीस घंटे से ज़्यादा आप उस व्यक्ति से काम नहीं करवा सकते। अगर आप अड़तालीस घंटे से उस व्यक्ति को ज़्यादा काम करवाते हैं तो उसके लिए भी नियम है। अगर कोई व्यक्ति प्रतिदिन नौ घंटे से ज़्यादा आपके लिए काम करवाता है तो सर्वप्रथम जब आप उसके यहाँ ज्वाइन करने गए हैं तो आपको बताएगा कि आपको नौ घंटे से अधिक काम करना होगा और उसमें एक कंडीशन और ऐड होगी, नौ घंटे जैसे आपकी जितनी सैलरी है उतनी नौ घंटे आपने काम किया, इसके बाद जितने घंटे आप काम करेंगे उसकी डबल सैलरी आपको वह मालिक प्रदान करेगा। यह आपका अधिकार होता है, यह Factory Act की धारा उनसठ कहती है दोस्तों। जैसे आप नौ घंटे का दस हजार पाते हैं, नौ घंटे का मान लीजिए नौ हजार पाते हैं, एक मोटा हिसाब मान के चलिए, नौ घंटे का आपको नौ हजार मिलता है और तब एक घंटे का आपको एक हजार मिलता है। तो अगर आप नौ घंटे से दस घंटे करेंगे तो वह दो हजार आप में ऐड होगा, नौ दो ग्यारह हजार होगा आपका, इस प्रकार से होगा। अगर कोई भी व्यक्ति नौ घंटे से अधिक आपको काम करवाएगा तो वो जितने घंटे अधिक काम करवाएगा उसकी डबल सैलरी आपको प्रदान करेगा। यह Factory Act की धारा उनसठ कहती है। अगर कि कहीं भी किसी भी जगह पर आप काम कर रहे हैं, आपके जानने वाला कोई काम कर रहा है, आपका रिश्तेदार नातेदार कोई काम कर रहा है, तो उसे इस अधिकारों के बारे में बताइए कि आप ये एक्ट जो Factory Act बनाया गया उसकी धारा उनसठ के अंतर्गत आप अपने मालिक से बात कीजिए कि Factory Act की धारा उनसठ कहती है कि आप मुझसे नौ घंटे ही काम करवा सकते हैं और अगर नौ घंटे से अधिक काम करवाएंगे तो आप मुझे डबल मजदूरी प्रदान करेंगे। जितने घंटे आप करवाना चाहते हैं उतनी की डबल मजदूरी आप मुझे प्रदान करेंगे, ये Factory Act की धारा उनसठ कहती है। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो मैं आपके खिलाफ केस करूंगा, आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ज़्यादातर जैसे ही आप अपने इन सारी चीज़ों को बताएंगे, केस को बताएंगे, और सारी चीज़ों को बताएंगे, उसे लगेगा यह व्यक्ति जानकार है, वह आपको नौ घंटे ही काम करवाएगा या अदर अगर करवाता है और आप करते हैं तो आपको डबल सैलरी मिलने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।